कॉमेडियन कपिल शर्मा के ट्विटर पर गाली गलोच वाले ट्वीट्स के बाद अब उनके खरीबी दोस्त और फिल्म फिरंगी के डिरेक्टर राजीव धींगरा ने चौकाने वाले बयान दिये हैं आरोप लगाये हैं उन्होंने कपिल की एक्स गर्ल्फरेंड प्रिती सी मौस पर बताते हैं कि प्रिती ने कसम खा रखी है कपिल को बरबाद करने की नमशकार मैं हूँ अभिशीक लंबे टाइम के बाद कपिल शर्मा ने फैमली टाइम विद कपिल शर्मा के साथ टीवी पर वापसे की शो को अच्छा रिस्पॉन्स नहीं मिल पाया कपिल इन चीजों को लेकर काफी परिशान है लेकिन हाल फिलाल जिन चीजों की वज़े से कपिल चर्चाओं में आये वो उनके ट्विटर पर अभधर ट्वीट्स और मही पर पत्रकार को फोन करके गंदी गालिया देना इन सारी चीजों के वज़ो से कपिल के पुरे विवहार के वज़ो से वो लोगों के दिल से उदरते जा रहे हैं इसे बीच कपिल शर्मा के खास दोस्त और फिल्म फिरंगे की निर्देशक राजीव धींगरा ने मीडिया के सामने चौकाने वाले बयान दिये हैं कपिल शर्मा शो और कॉमेडी नाइट्स विद कपिल शर्मा की क्रियेटिव डिरेक्टर प्रिती सिमॉस और उनकी बहन नीती सिमॉस कपिल के इस हालत की पूरी तरीके से जिम्मेदार हैं राजीव कहते हैं कि मैं और कपिल पंजाब के छोटी शहरों से हमें लड़कियों के तरह बाते बनाना नहीं आता जैसे ही प्रिती को पता चला कि कपिल अपनी गर्ल्टरेंड गिन्नी से शादी करने वाले हैं उसने कपिल को बरबात करना शुरू कर दिया उसने यहाँ तक कि कपिल के दोस्तों को भी उसका दुश्मन बना दिया और तभी से सारी चीजे खराब होनी शुरू हो गई इतना ही नहीं उन्होंने ये भी बताया कि प्रिती को गिन्नी के बारे में भारती ने बताया था तब प्रिती ने कहा था कि अप कपिल स्टार बन गया है उससे गिन्नी से आगे कुछ सोचना चाहिए राजिव ने बाचीत के दोरान सुनिल घुरूर को भी नहीं बक्षा राजिव के नुजार सुनिल ने अपने हितों के लिए अपने स्वार्थ के लिए कपिल को एक कटफुतली के रूप में यूज किया कपिल के स्विवहार से सिर्फ कपिली नहीं बलकि उनके माँ भी काफी परेशान है कपिल के कुछ दोस्तन मिलकर उन्हें भरबाद किया तो वहीं उनके कई दोस्त मदद करने को ठाल चुके हैं प्रीती ने जबरदस्ती कपिल के लाइफ में एंट्री की है प्रीती ने मुझे भी धमकाया और कहा कि मैं और कपिल मुंबई के रहने वाले नहीं है वो हमें इंडर्स्ट्री से बाहर फिकवा देगी इस समय कपिल को लगता है कि उसने जो सालों की मेहनत के बाद कमाया था वो सब कुछ खो दिया है तो इस तरीके से राजीव धींगरा ने बताया कि कपिल शर्मा डिप्रेशन में है प्रिती से मौस से कपिल की जो भी हालत हुई है वो उनकी एक्स गर्फरेंड प्रिती के बज़ो से हुई है आरोप लगाए है कपिल के दोस्त राजीव धींगरा ने प्रिती से मौस पर इस वीडियो में फिलाल इतना ही